दोस्तों, मोदी जी को अखबार में छपने का बड़ा शौक है। आपने देखा ही होगा कि भारतीय जनता पार्टी का एडवर्टाइजमेंट इन दिनों हर तरफ छपता हुआ नजर आ रहा है, चाहे वो अखबार हो या फिर सड़कों पर लगे होर्डिंग्स, हर तरफ प्रधानमंत्री की तस्वीर और साथ में BJP की गारंटियां गिनवाई जा रही है। लेकिन अब जो अखबारों ने प्रधानमंत्री और BJP को लेकर छापा है, वो शायद ही मोदी जी और BJP इन तमाम तस्वीरों को देखकर बर्दाश्त कर पाएंगे, क्योंकि प्रधानमंत्री कहते हैं कि उनका चेहरा एडवर्टाइजमेंट से नहीं चमका है, जनता का काम करके चमका है। लेकिन इन जो अखबारों ने हिम्मत दिखाई है, उनकी हिम्मत को दाद देनी पड़ेगी। ऐसा अमूमन बहुत कम देखने को मिलता है कि कोई अखबार इस तरीके की खबर, इस तरीके का पोस्टर बैनर छाप रहा हो, और ऐसा आज देखने को मिल गया है, क्योंकि BJP एक ऐसी वॉशिंग मशीन बन चुकी है जहां पर तमाम दाग अच्छे हैं, चाहे उस पर BJP ही खुद ना आरोप लगा रही हो, लेकिन BJP में शामिल होने के बाद वो दाग अच्छे कहला रहे। आज देश का बच्चा बच्चा भी ये जान चुका है और ऐसी हेडलाइन, ऐसे पोस्टर बैनर जो है अखबार के जरिए छापकर बताया गया है एडवर्टाइजमेंट के जरिए, वो मैं आपको दिखाऊंगी दोस्तों, और चौंकिएगा नहीं, क्योंकि ये अखबार देश का जाना माना अखबार है जो इस तरीके की हिम्मत दिखाकर भारतीय जनता पार्टी को आईना दिखाने की कोशिश कर रहा है। आज के दौर में अखबार हो या टेलीविज़न हो, सिर्फ एक ही चेहरे का गुणगान करता है, जैसा कि मैं आपको बार-बार कहती हूँ, एक ही नाम को सिर्फ और सिर्फ महान बताने की कोशिश करता है, विश्व गुरु बतलाने की कोशिश करता है। लेकिन वो विश्व गुरु आज किस तरीके से अखबार में छप रहे हैं, वो भी भारत के अखबार में। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ अखबार की कटिंग्स दिखाना चाहूँगी जो इस वक्त काफ़ी चर्चा का पात्र बन चुके हैं। The Indian Express, Indian Express की बीते दिनों रिपोर्ट जो आई थी उसमें आपने देखा था कि कैसे ईडी और BJP को लेकर तमाम तरीके के खुलासे किए गए, तमाम तरीके के आरोप लगाए गए कि कैसे ईडी की कार्रवाई से पंचानवे प्रतिशत विपक्ष जो ईडी के निशाने पर था, जो रडार पर था, उसमें से 90% BJP में जाने के बाद उनके दाग अच्छे हो गए, उनके केस को बंद कर दिया गया, ठंडे बस्ते में डाल दिया गया, अब उन पर कोई कार्रवाई नहीं होती है। विपक्ष के ये नेता थे। लेकिन एक बार फिर से इंडियन एक्सप्रेस ने एक एडवर्टाइजमेंट छापा है जो इस वक्त सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रहा है और कहा जा रहा है कि देखिए किस तरीके से इंडियन एक्सप्रेस ने हिम्मत दिखाई है। ये देखिए, आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। मित्रों, भ्रष्टाचारियों के खिलाफ एक्शन लूंगा, एक एक को जुमला पार्टी में भर लूंगा, इस तरीके से ये एडवर्टाइजमेंट है। दूसरी तरफ नव भारत टाइम्स की अखबार, जी हाँ, नव भारत टाइम्स का ये अखबार आप देख सकते हैं कि नव भारत टाइम्स ने भी कुछ ऐसा ही BJP को लेकर छाप दिया है। BJP को लेकर जो है छापते हुए लिखा है कि मित्रों, भ्रष्टाचारियों के खिलाफ एक्शन लूंगा, एक एक को जुमले पार्टी में भर लूंगा। हिंदुस्तान हिंदुस्तान जो है अखबार देश का जाना माना, वो लिखता है मित्रों भ्रष्टाचारियों के खिलाफ एक्शन लूंगा, एक एक को जुमला पार्टी में भर लूंगा। इस तरीके से ये तमाम अखबार जो है BJP को लेकर एडवर्टाइजमेंट छापते हुए नजर आए। और सबसे बड़ी बात दोस्तों आपको बता दूं कि यूजर्स भी इस खबर को लेकर लिख रहे हैं। अंकित नाम के एक यूजर हैं, वो लिखते हैं big breaking, BJP washing machine ads in all top newspaper today. BJP की जो वॉशिंग मशीन है उसकी खबर आज हिंदुस्तान के टॉप अखबारों में छपी है। आप देख सकते हैं, चाहे वो इंडियन एक्सप्रेस हो या नव भारत टाइम्स हो या हिंदुस्तान हो, हर कोई इस एडवर्टाइजमेंट को छाप रहा है कि किस तरीके से BJP में कांग्रेस के जो लोग हैं वो जा रहे हैं तो उनकी मशीन में वो तमाम चीज़ें साफ सुथरी होती हुई नजर आ रही है। आगे देखिए, एक और यूज़र है, वो भी इसी तरीके से लिख रहे हैं कि आज के अखबार में मोदी के वॉशिंग मशीन की खासियत छपी है कि इस वॉशिंग मशीन में किस तरीके से जाने के बाद जो है लोग साफ सुथरे हो जा रहे हैं। कांग्रेस ने भी कुछ इसी तरीके से ट्वीट किया है कि मोदी की वॉशिंग मशीन की खासियत आज के अखबारों में छपी है। आप इन अखबारों को देखिए दोस्तों, अगर आपके घर में भी आता है अखबार तो आप उन अखबारों को उठाकर देखिए कि कैसे इन लोगों ने हिम्मत दिखाकर ये खबर छापी है। हालांकि इन दिनों इस तरीके की नौटंकियां चल रही है हमारे देश के नेताओं की तरफ से, उन नेताओं की तरफ से जिस पर भाजपा, जी हाँ भाजपा अपना इक्का खेल रहा है, अपना दाव चल रहा है। सोचिए, कंगना रनौत से लेकर BJP के कई नेता ऐसे उलझुलूल बयान दे चुके हैं जिसका ना तो कोई सर है ना तो कोई पैर है। कंगना कहती है कि भारत का पहला प्रधानमंत्री कौन है, तो सुभाष चंद्र बोस। उन्हें ये तक नहीं पता है कि भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन है, इन्हें ये जानकारी नहीं है। तो दूसरा नेता मंत्री कह रहा है, जो एडवर्टाइजमेंट जो लोकसभा चुनाव के लिए वोट मांग रहे हैं, वो कहते हैं कि अगर BJP सत्ता में आती है तो वो गारंटी दे रहे हैं कि संविधान को बदल देंगे। इस तरीके की बातें कर रहे हैं। कोई कहता है BJP के नेता की तरफ, BJP के नेता कि जो अधिकारी BJP को वोट नहीं दिलवाएगा उसको हम जो है बताएंगे कि क्या करेंगे उसके साथ, उस अधिकारी को रहने नहीं देंगे, छोड़ने छोड़ेंगे नहीं। इस तरीके की बातें चल रही है। यानी कि ये पूरी तरीके से देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ एक पार्टी का जो रूल करने का, जो कहते हैं ना कि किसी भी तरीके से बाय हुक बाय क्रुक, तो वहां पर ये तमाम नेताओं के बयान से यही पता चल रहा है, या तो छीन लो या नहीं तो ज़बरदस्ती करो, लेकिन सत्ता में आएंगे और हर हरगिज आएंगे, क्योंकि 400 पार का नारा दे दिया है, चाहे उसके लिए संविधान बदलने के लिए ऐलान करना पड़े या फिर प्रधानमंत्री को ही चेंज कर दिया जाए, इतिहास को ही ख़त्म कर दिया जाए, ऐसी ऐसी राजनीति हो रही है। कंगना फिर से कह रही हैं 2014 के बाद आज़ादी मिली है, तो सोचिए इस देश के नेताओं को किस तरीके से जो है प्रेजेंट कर रही है BJP. ये हमारे देश के नेता जो कह रहे हैं कि 2014 के बाद जो है आज़ादी मिली है। वैसे तो फिर इनएलिजिबल तो हुई नहीं, क्योंकि 2014 के बाद इनको आज़ादी मिली है तो इनकी एज में काफ़ी डिफरेंस हो जाएगा। इन्होंने पर्चा और इन्होंने बीजे BJP के लोगों ने इन्हें किस तरीके से टिकट दे दिया, खासकर जेपी नड्डा और बीजे मोदी जी, शाह जी जो है किस बेसिस पर इनको टिकट दिए। जब 2014 के बाद इनको आज़ादी मिली है तो इनकी आयु सीमा जो है उतनी हुई नहीं होगी दोस्तों चुनाव लड़ने वाली, लेकिन फिर भी BJP के नेता है और उनको इतना ज़्यादा लाइमलाइट दिया जा रहा है, इतना हाईलाइट किया जा रहा है, जिस जिसको लेकर तमाम लोगों की यही प्रतिक्रिया सामने आ रही है कि आखिर भारतीय जनता पार्टी इन नेताओं पर अपना दाव लगाकर क्या साबित करना चाह रही है, जो पढ़े लिखे नहीं हैं, एजुकेटेड नहीं है, जिनको एक ज़रा ज्ञान नहीं है, अब वो इस देश की राजनीति पर रूल करेंगे। सोचिए दोस्तों। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।